नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके चैनल सोशियोलॉजी विद मनीष पर। डियर स्टूडेंट्स, इस लेक्चर में हम लोग बात करेंगे समाजशास्त्र में थिंकर्स पर, और इस <clears throat> thinker का नाम है हर्बर्ट स्पेंसर। डियर स्टूडेंट्स, हम लगातार थिंकर्स पर सीरीज़ बना रहे हैं जिसका एकमात्र उद्देश्य निश्चित ही आपकी सफलता सुनिश्चित करना है। और जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि आपके assistant professor, UGC NET, JRF और pgt यानी प्रवक्ता परीक्षा के एग्ज़ाम पोस्टपोन्ड हो गए हैं, तो ये निश्चित ही आपके लिए एक बेहतर अवसर है जब आप अपनी तैयारी को दोबारा ग्रूम कर सकते हैं, बेहतर बना सकते हैं। इससे संबंधित हम लोग सिलेबस वाइज बातचीत डिटेल में करेंगे और एक नई स्ट्रेटजी लेकर आएंगे जिससे आप अपनी सफलता सुनिश्चित कर सकें। आपकी जो रिक्वायरमेंट हैं, जो आवश्यकताएं हैं और एडमिशन रिलेटेड जो क्वेरीज है वो आप हमें कॉल करके पूछ सकते हैं 7054161270 पर। हमें मेल भी कर सकते हैं Manish K R C H U eighty eight at the rate Gmail dot com पर, या आप हमारे इसी नंबर पर टेलीग्राम से संपर्क कर सकते हैं या व्हाट्सअप भी कर सकते हैं। तो आइए हम लोग लेक्चर स्टार्ट करते हैं। हर्बर्ट स्पेंसर। हर्बर्ट स्पेंसर के बारे में जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे, जिन लोगों ने ग्रेजुएशन में पढ़ाई की होगी या <clears throat> PG में उन लोगों ने पढ़ा होगा, तो स्पेंसर को एक फंक्शनलिस्ट थिंकर के तौर पर माना जाता है, एक प्रकार्यवादी चिंतक के तौर पर माना जाता है। और इनका जो सबसे अहम काम है वो ये है कि इन्होंने सामाजिक उद्विकास के सिद्धांत को समझाने की कोशिश करी और कहीं ना कहीं उसमें डार्विन के प्रभाव से उसे परे देखा नहीं जा सकता, यानी कि स्पेंसर पर डार्विन का गंभीर प्रभाव, सकारात्मक प्रभाव परिलक्षित होता है, जिसके आलोक में या जिस संदर्भ में ही डार्विन जो है स्पेंसर को समझा जाना चाहिए। डार्विन की जो थ्योरी थी उद्विकास का सिद्धांत, उसको स्पेंसर ने सामाजिक उद्विकास के संदर्भ में लागू किया। जैसे उन्होंने आ, उनका जो उद्विकास का सिद्धांत है सर्वाइवल ऑफ the fittest पर बेस्ड है। कहीं ना कहीं उसमें ये बातें शामिल हैं कि हम अपने आप को कैसे बेहतर बना सकते हैं, यही उसका कोर कंसर्न है। अगर सिंपल चीज़ों में समझा जाए, सर्वाइवल ऑफ the fittest, उच्चतम के लिए उत्तरजीविता। और डार्विन ने उसे एक सावयव के संदर्भ में समझा, एक ऑर्गन के तौर पर समझा, यानी कि उन्होंने जिस तरीके से प्रकृति का अध्ययन किया उसी तरह से स्पेंसर ने उसी थ्योरी को समाजशास्त्र में यूज कर लिया। इसका आशय क्या है फ्रेंड्स? आशय ये है कि जैसे हमारी पूरी बॉडी है, किसी भी जैसे हाथ में दर्द हो जाने से हम कोई काम नहीं कर पाएंगे, लेक्चर नहीं रिकॉर्ड कर पाएंगे, बोर्ड पर नहीं लिख पाएंगे, खाना नहीं खा पाएंगे। उसी तरीके से सोसाइटी के भी किसी एक अंग में अगर जो है कोई दिक्कत आ जाती है तो हम दूसरे काम समाज के अवरुद्ध हो जाते हैं, तो समाज में हम दूसरे काम बेहतर ढंग से फंक्शनलाइज नहीं कर सकते। एग्जाम्पल के लिए जैसे अगर फैमिली सिस्टम में विकृतियां पैदा हो जाएं तो निश्चित ही विवाह, नातेदारी संबंध इत्यादि ये संबंध प्रभावित हो जाएंगे नकारात्मक रूप से। तो उसी तरीके से हम लोग समझते हैं। फिर उनका एक सिद्धांत है जिसे सैन्य और औद्योगिक समाजों में भेद के संदर्भ में समझा जा सकता है। इसमें उन्होंने प्राचीन और आधुनिक समाजों के अध्ययन को अलग-अलग ढंग, ढंग से कंपैरेटिव स्टडी के माध्यम से समझाने की बेहतर कोशिश की है। ये स्पेंसर के, अ, बेहतर कामों में से एक माना जाता है। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं स्पेंसर को कि हम स्पेंसर को क्यों पढ़ें और हमारे लिए ये क्यों ज़रूरी है। तो स्पेंसर के बारे में सबसे पहली बात तो यह है कि स्पेंसर को समाजशास्त्र का इंग्लिश फादर कहा जाता है। अब मैं यहाँ पर तीन फैक्ट बताने जा रहा हूँ जो बहुत अहम है। अगर कभी प्रश्न आता है कि समाजशास्त्र का जनक कौन है, आप सभी को पता है आ-, ऑगस्ट काम्टे या अगस्त कोंत, एक ही बात है। आप सभी को पता है समाजशास्त्र का अकादमिक जनक पूछा जाता है तो इमाइल दरखाइम को लगाया जाता है, और समाजशास्त्र का इंग्लिश जनक अगर कहा जाता है तो हर्बर्ट स्पेंसर को टिक किया जाता है। ये बहुत अहम चीज़ें हैं, इन्हें आप ध्यान रखें। फिर इनकी पुस्तकें बहुत ज़्यादा पूछी जाती हैं। सोशल स्टैटिक्स, इनकी हर एक पुस्तक जो मैंने चार पांच पुस्तकें लिखी हैं बोर्ड पर, सभी पुस्तकें इक्वली मोस्ट इम्पॉर्टेंट हैं, है ना फ्रेंड्स। तो आप लोग इसे नोट करते चलिए। सोशल स्टैटिक्स, अगली पुस्तक है social dynamic, sorry study of sociology, study of sociology, स्थायित्व और द्वैतिकी हमने समझ लिया। तो यहाँ पर आप स्टडी ऑफ सोशियोलॉजी है, पहली पुस्तक है सोशल स्टैटिक्स। फिर अगली पुस्तक का नाम है सिंथेटिक फिलॉसफी, सिंथेटिक फिलॉसफी। फिर अगली पुस्तक का नाम है डिस्क्रिप्टिव सोशियोलॉजी, और इनकी नेक्स्ट बुक है फर्स्ट प्रिंसिपल, फर्स्ट प्रिंसिपल। ये पांच पुस्तकें हैं, इनको आपको याद रखना है। मैं दोबारा दोहरा देता हूँ। Social statics, study of sociology, synthetic philosophy, descriptive sociology और फर्स्ट प्रिंसिपल। अब स्पेंसर के हम लोग पद्धति शास्त्र की चर्चा करते हैं। इनके पद्धति शास्त्र में कई चीज़ें शामिल हैं, जैसे सामाजिक स्वरूप की बातें करते हैं। इन्होंने सामाजिक उद्विकास की भी चर्चा करी है और प्रकार्यवाद, तीन चीज़ों को अपने पद्धति शास्त्र में शामिल किया है। डियर स्टूडेंट्स, जैसा आप सभी को पता है कि पद्धति शास्त्र हर समाजशास्त्री चिंतक या किसी भी विषय का जो फिलोसफर होता है और या राइटर होते हैं, उनका एक कोर मेथड होता है जिसे पद्धति शास्त्र कह सकते हैं। यानी एक ऐसी चाबी जिसे सभी ताले खोले जा सकते हैं, यानी सभी समस्याओं का निराकरण किया जा सकता है।
तो इसमें ये तीन बातें अहम रूप से शामिल हैं, सामाजिक स्वरूप, सामाजिक उद्विकास और प्रकार्यवाद। अब हम लोग बात करते हैं सावयवी सिद्धांत के बारे में। तो सावयवी सिद्धांत पर डार्विन का प्रभाव पड़ा है, जिसके बारे में हम लोगों ने अभी अच्छे से चर्चा पहले कर ली है। आगे बात करते हैं सामाजिक उद्विकास पर। तो तो स्पेंसर कहते हैं कि सामाजिक विकास बेसिकली एक प्रकार का परिवर्तन है जो संबंधित अनिश्चित समरूपता की स्थिति में होता है। यानी कि जो जो सामाजिक विकास, उद्विकास है, ये अनिश्चित समरूपता, यानी इसके लिए कोई ये नहीं कि इस पर्टिकुलर टाइम पर ऐसा होगा, ऐसा नहीं है, हाँ पर होगा ज़रूर। और <clears throat> स्पेंसर उद्विकास को एक सार्वभौमिक प्रक्रिया मानते हैं, कहते हैं उद्विकास एक सार्वभौमिक प्रक्रिया है। पूछा गया है, जाहिर सी बात है। अच्छा, उद्विकास सरल भाषा में है क्या? सरलता से जटिलता की ओर विकास, उद्विकास। एग्जाम्पल के लिए एक बच्चे का बड़ा होना, एक, एक जो है बीज का पौधा बनना, आप उसे उद्विकासी प्रक्रिया समझ सकते हैं। अब बात करते हैं आगे, उद्विकास सिद्धांत के अनुसार समाज के प्रकारों पर चर्चा करते हैं। तो बहुत इंटरेस्टिंग है, ये कई बार पूछे जाते हैं, ये most very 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 important हैं, इन्हें आपको पता ही होना चाहिए। पहला है सरल समाज। सरल समाज को आप आदिम समाज की तरह समझ सकते हैं। सरल समाज चार प्रकार के समाज हैं, जटिल समाज, द्विगुणित समाज यानी इस जो है मध्यकालीन समाज की तरह समझ सकते हैं आप इसे, और फिर त्रिगुणित समाज यानी आधुनिक समाज की तरह समझ सकते हैं। तो इस तरीके से इन्होंने चार प्रकार के समाज बताए हैं, सरल समाज, जटिल समाज, द्विगुणित समाज या और या जटिल द्विगुणित जटिल समाज और त्रिगुणित जटिल समाज। और अगला कंसेप्ट है योग्यतम का अस्तित्व, यानी उच्चतम की उत्तरजीविता, यानी कि जो सर्वश्रेष्ठ है, जो बलिष्ठ है वही जिएगा, चाहे प्रकृति का सिद्धांत हो चाहे सामान्य सिद्धांत हो। आगे बढ़ते हैं, स्पेंसर के सैन्य और औद्योगिक समाजों में भेद की तुलना हम लोग समझते हैं। यहाँ से भी प्रश्न डिटेल में पूछा जाता है, इसलिए आप इसे ध्यान से समझिए। पहला है, पहला अंतर यह है कि औद्योगिक समाज शांतिपूर्ण, ये एक एक शब्द इंपॉर्टेंट है, शांतिपूर्ण पारस्परिक व्यक्तिगत सेवा की क्रिया, स्वप्रेरणा, न्याय के सिद्धांत पर आधारित है, जबकि सैन्य समाज अनिवार्य सहकारिता, आज्ञाओं की कठोरता पर आधारित है। दूसरी विशेषता ये है, दूसरा अंतर ये है, पहले में आप हम समझते हैं दोबारा औद्योगिक समाज शांतिपूर्ण पारस्परिक व्यक्तिगत सेवा की क्रिया व स्वप्रेरणा न्याय के सिद्धांत पर आधारित है, जबकि सैन्य समाज अनिवार्य सहकारिता आज्ञाओं की कठोरता पर आधारित है। वहीं औद्योगिक समाज में राज्य एवं व्यक्ति के संबंध में अकेंद्रित हैं, अकेंद्रित, सेंट्रलाइज नहीं है, जबकि सैन्य समाज में ये जो है संबंध हैं, राज्य और व्यक्ति के जो संबंध है वो केंद्रित है। ठीक, अब तीसरी विशेषता पर आते हैं। औद्योगिक समाज में पदों, व्यवसायों तथा निवास की गति, गतिशीलता, पारस्परिक निर्भरता, स्वतंत्र और शांत व्यापार पर जोर दिया जाता है, जबकि सैन्य समाजों में पद, व्यवसाय और निवास का स्थायित्व है। विदेशी व्यापार में, विदेशी व्यापार में कमी।